आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार quick tricks by Sahil sir में, जहां पर आज हम कर रहे हैं डेली प्रैक्टिस। ये ऐसी प्रैक्टिस है जो लगातार चल रही है। बाईसवां नंबर आपका सेट है, टेक्नीशियन और ALP दोनों के लिए प्रैक्टिस कंटिन्यू बेसिस पे चल रही है। और जो चीजें मैं बताता हूं वो सारी चीजें आपके काम की हैं और ये चीज की समझ रखने वाला बच्चा ही आगे जाएगा, अदरवाइज नहीं जा पाएगा। ठीक है, आइएगा स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के आज का इस खूबसूरत से सेशन को। अति महत्वपूर्ण प्रश्न, तीन बजे मैथ की प्रैक्टिस होती है, छह बजे रीजनिंग की प्रैक्टिस होती है, आपको दोनों कंटिन्यू रखनी है। सुबह टॉपिक वाइज चल रहा है अपना, और रात को दस बजे साइंस की प्रैक्टिस होती है। अब साइंस भी आपका रोल हो चुका है, आप जानते हैं। मैथ बाय Sahil Sir और quick tricks by Sahil sir official, ये दोनों टेलीग्राम चैनल है, आप लोगों को ज्वाइन करने हैं। सफलता का शॉर्टकट होता नहीं है, ना हमारे पास है ना आपके पास है। अगर अच्छा पढ़ना चाहते हो तो आरआरबी बैच में जुड़ो, है ना। छह सौ रुपए का ऑफर आपको अभी भी कंटिन्यू है, मिल जाएगा। आप अपने एप्लीकेशन पर जाकर आप अपने ऑफर के साथ और बैच के साथ जुड़ सकते हो। पढ़ाई आपको करनी है, मेहनत आपको करनी है, कंटेंट हम प्रोवाइड कराएंगे और जो कंटेंट को अच्छे से पढ़ गया वो सिलेक्शन लेकर जाएगा ही जाएगा। अगर आप मैथ रेलवे फाउंडेशन बैच की बात करते हैं तो रेलवे फाउंडेशन बैच जो आपका है वो आपको लाइव और वीओडी दोनों में मिलने वाला है, यानी कि जो हो चुकी है वीडियो वो रिकॉर्डेड में, जो चल रही है वो लाइव में मिलती रहेंगी और रिकॉर्डेड में जाती रहेंगी वो। ठीक है, छह सौ निन्यानवे का ये बैच है, आप इसका फायदा उठाइए, हमारे साथ अच्छा पढ़ने के लिए जुड़िए application quick tricks by Sahil sir पर। टेस्ट सीरीज के लिए quick tricks test series application को डाउनलोड कर लीजिए, वहां आप टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं। पहला सवाल आपकी नजर के सामने, जिगर के पास, और उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही ढंग से उत्तर देंगे। देखते हैं कौन देता है और पच्चीस क्वेश्चन में से कितने आज आपके जवाब बनते हैं। चलिए, अब देखो, आप बच्चा देखेगा तो डर तो लगेगा ना, बच्चा स्टूडेंट देखेगा तो उसको डर लगेगा, बोले यार ये क्या बवाल है गुरुजी। हाँ ठीक है, चलिए, तो अब उसका इलाज क्या हो सकता है, इलाज हम देखते हैं उसका क्या होगा। ठीक है, आइए, तो हम ये कहेंगे यार तीन पॉइंट पचहत्तर बार बार आ रहा है गुरुजी, तो मैंने कहा तीन पॉइंट पचहत्तर को साइड में ले लो, इसको ए के बराबर मान लिया। फिर दो पॉइंट पिचासी है, दो पॉइंट पिचासी को हमने बी के बराबर मान लिया। ठीक है, अब मैंने ना ये चीज़ें यहाँ देखी, यहाँ पर रखना शुरू, शुरू कर दिया मैंने कि यार ये ए क्यूब हो जाएगा और ये पता नहीं क्या है ग्यारह पॉइंट पच्चीस है, और ये मैंने देखा यार बी स्क्वायर हो गया, और ये मैंने देखा यार आठ पॉइंट पचपन है माइनस में, और ये मेरा ए स्क्वायर हो गया, और ये माइनस का बी क्यूब हो गया। ऐसा, ऐसा कुछ आपको नजर आ रहा है?
इस तरह की फीलिंग आ रही है ना आपको? आ रही है कि नहीं आ रही है? बता दो यार। अरे बता दो यार, क्या बात कर रहे हो? ठीक है, तो कुछ मिलती जुलती बातें नजर आती हैं सर। क्या नजर आती हैं यार? कल को अगर आप मान लो A cube minus B cube करना चाहो मेरे साथ में, तो मैं क्या कहूंगा, ए माइनस का B, A square plus A B plus का बी स्क्वायर। आप ये वाला फॉर्मूला लगाना ज्यादा सेटिस्फाई समझते हो या आप ए माइनस बी का होल क्यूब लगाना ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री समझते हो, जो ए क्यूब माइनस का बी क्यूब माइनस का थ्री ए स्क्वायर बी और plus three B square A. बताओ भाई। तो मेरे हिसाब से जो मेरा सेंस कहता है, जो कि बहुत ही कॉमन है, कि यार ये वाला ज्यादा बढ़िया लग रहा है अपन को। क्यों लग रहा है? क्योंकि देखो ये ए क्यूब हो गया, ये माइनस का बी क्यूब हो गया। अब सर ये प्लस वाला है तो थ्री बी स्क्वायर, ये ये मतलब थ्री ए है, हाँ ये थ्री ए बी स्क्वायर है, और ये हो जाएगा सर जी थ्री बी ए स्क्वायर और माइनस का बी क्यूब। तो भाई ये वाली बात आ गई समझ में मेरे, और मैं अब खुश हो गया हूं। और ये अल्टीमेटली मैं कह सकता हूं कि ये ए माइनस बी का होल क्यूब है। सर हमें 30 सेकंड में ये कैसे समझ में आता? नहीं आता आप लोगों को, लेकिन आज के बाद कभी गलती नहीं करोगे। ओके सर जी ये क्या बवाल है? मैंने कहा ये भी वही बवाल है फिर तो, ए स्क्वायर माइनस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर, यानी कि ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो आंसर कितना आ गया भाई? ए माइनस का बी, और ए माइनस बी की वैल्यू कितनी है? तीन पॉइंट पचहत्तर माइनस दो पॉइंट पिचासी, यानी कि पॉइंट नाइन। भैया अच्छा लगा हो ना तो दिल से लाइक कर सकते हो, हाँ बुरा लग नहीं सकता। क्यों? अगर आपसे नहीं बना तो ये आपकी कमजोरी है, इसे हमारे ऊपर थोप कर खुद को नेगेटिव मत करना पेपर में, सीखना है बेटा ये चीज, है ना। चलिएगा सर मेरा फॉर्म भर जाएगा क्या? मेरे पास आईटीआई में कोपा है। आईटीआई में कोपा, रेलवे टेक्नीशियन में, ट्रेड में कोपा है, मैं समझा नहीं बेटा कोपा क्या होता है। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, करके बताइए।
समान गति से चलती हुई एक रेलगाड़ी 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 8 सेकंड में और किसी खंबे को 5 सेकंड में। अब मैं आपसे कहता हूं ये 3 सेकंड जो एक्स्ट्रा ले रही है ना, ये रेलगाड़ी ले रही है, और वह क्यों ले रही है? क्योंकि 120 मीटर की वजह से ले रही है। यानी कि आपकी जो स्पीड हो जाएगी वो कितनी आ जाएगी, 40 मीटर पर सेकंड आ जाएगी। अब ट्रेन की लंबाई पूछी गई है, तो ट्रेन खंबे को पार करेगी ना 5 सेकंड में, वही ट्रेन की लंबाई को बताएगा। तो ट्रेन की लंबाई हो गई 200। उड़ा दिया ना, जितना टाइम आपने उसमें दिया होगा उससे कम समय में ये क्वेश्चन हो गया होगा। और इसी को बैलेंसिंग ऑफ क्वेश्चन कहते हैं, टाइम मैनेजमेंट इसी को कहते हैं कि आसान क्वेश्चनों पे टूट पड़ो, टफ क्वेश्चन को समय दो। ये पेपर का नियम है, ये पेपर का नियम मैं यही सिखाऊंगा आप लोगों को, है ना, करते करते। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए, एक बार ट्राई मारिए। मनीष ने एक फ्लैट सात लाख पचास हजार रुपए में खरीदी, उसे इसकी रंगाई और मरम्मत पर पचास हजार रुपए खर्च किए और इतने रुपए में बेच दी। यानी कि कुल मिलाकर रंगाई फंगाई लगाकर सात लाख पचास हजार की जगह आठ लाख रुपए में कोई चीज पड़ी है आपके पास, छह लाख अस्सी हजार रुपए में आप उसको सेल कर रहे हो, सिक्स लाख एट्टी थाउजेंड में। चाहो तो आप इसका हानि प्रतिशत निकालने के लिए तीन जीरो से तीन जीरो, एक जीरो से एक जीरो, चार से काटा बीस बार और चार से काटा सत्रह बार, और यहां आप डिस्काउंट देखते हो तो जरा देखिए तीन बटे बीस गुणा सौ, डिस्काउंट क्या मतलब हानि, हानि हो गई सर पंद्रह परसेंट की, तो पंद्रह परसेंट के लॉस में आदमी जी रहा है, अब जीता रहे। हाँ चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। देखते हैं भैया, क्रिकेट का खेल है, कौन जीतेगा और कौन हारेगा वो आपको पता लगेगा अभी। चलिएगा आंसर दीजिए, आपका समय शुरू होता है भैया।
अब एक क्रिकेट मैच में पहले पंद्रह ओवर में बने रनों का औसत इतना, पंद्रह, पहले पंद्रह ओवर में, और 348 रनों के लक्ष्य को पूरा करने के लिए शेष 35 ओवर में क्या करना होगा। देखो पंद्रह ओवर में अगर 6.4 की रन रेट से आपने रन बनाए तो इस पंद्रह को मैं तीस दशमलव तीस बटे दो कह सकता हूं, यानी कि बत्तीस या छियानवे रन तो बन चुके हैं। अब छियानवे रन अगर बन चुके हैं तो 348 रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए अगर छियानवे रन बन चुके हैं तो आठ में से छह गया तो जो, और क्या कहते हैं अपना ये हो जाएगा सर जी पच्चीस, पच्चीस और नौ चौंतीस, दो सौ बावन रन। अब दो सौ बावन रन आपके पास हैं तो पैंतीस ओवर का हिसाब किताब देखना है अपन को। तो पैंतीस ओवर का हिसाब किताब देखना है तो क्या हिसाब किताब बैठेगा, सात से चला जाएगा पांच बार और सात तिया इक्कीस और सात छिंग बयालीस, तो आपका जो रन रेट आ रहा है वो सात दशमलव दो रन प्रति ओवर, सात दशमलव दो रन प्रति ओवर अभी आपको मतलब करना पड़ेगा भैया ना, बैटिंग करनी पड़ेगी, समझ रहे हैं आप। हाँ, तो यानी कि सात दशमलव दो रन है। तो आप क्या सोचते हैं, आप ये सोचेंगे कि छह बॉल हो रही हैं तो कम से कम एक बाउंड्री तो आए आए, वरना यार मतलब नहीं है। अब बाउंड्री में चौका हो या छक्का हो, फिर आप चाहे सिंगल डबल से डॉट भी निकाल सकते हैं, ठीक है। हाँ, यही खेल का तरीका है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखिए कि पहली बारह प्राकृत संख्याओं के घनों का योग और वर्गों के योग का अंतर बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, अब यहां लगेगा दिमाग, फॉर्मूला आता है तो लगा पाओगे, नहीं आता तो फिर बैठे रहोगे। पहली बारह प्राकृत संख्याओं के घनों का योग कितना होगा, तो हम जानते हैं कि अगर हम घनों के योग की बात करते हैं तो ये हो जाता है sir ji n into n plus one by two का होल स्क्वायर बा, क्या होल स्क्वायर बा। अगर मैं बात करना चाहता हूं कि स्क्वायर का सम क्या होगा तो ये होता है sir n into n plus one two n plus one by six by six. तो यहां मैं ये बात कहता हूं आपसे कि सर जी अब सॉल्व करना पड़ेगा, तो बारह गुणा तेरह बटे दो का होल स्क्वायर, तो तेरह छिंग अठहत्तर का होल स्क्वायर, अठहत्तर का स्क्वायर निकालना आता चाहिए तो उनचास चौंसठ आठ सतु छप्पन दूनी एक सौ बारह, तो यहाँ अठहत्तर का स्क्वायर भी मैंने झटके में निकाल दिया, देख लो, ठीक है नहीं, छः जीरो आठ चार, ये किसका आ गया भाई, अठहत्तर का स्क्वायर आ गया, ठीक है, अठहत्तर का स्क्वायर आ चुका है। अब यहाँ मैं वैल्यू निकालता हूँ, देखो एन की वैल्यू मैं बारह रखूंगा, बारह इंटू तेरह और बारह दूनी चौबीस और एक पच्चीस बटे छः, छः दूनी बारह, तेरह पंजे पैंसठ, छः सौ पचास। अब छः सौ पचास जब आप चुपचाप घटाओगे तो चार तीन चौंतीस वाला आंसर आ गया, सी ऑप्शन। तो मज़ा आ गया कि नहीं आ गया? हाँ, अच्छा लगा कि नहीं लगा? लगेगा कि मेहनत करोगे, फॉर्मूला पता होगा तो हो पाएगा। भैया लाइक शेयर में तब्दील करते रहिए, इतना मैं वेट नहीं कर सकता आपके लाइक शेयर के लिए। मैं आगे बढ़ रहा हूँ, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए, देखते हैं कौन बच्चा करके बताता है। रेडियन में वैल्यू देनी है आंसर। अब ऐसा क्वेश्चन कभी भी जिंदगी में आ जाए ना, तो पहले बात तो दो का भाग कर दो, तो दो का भाग करोगे तो एक बटे दो, यहाँ आ रहा है कॉस थीटा, और रूट तीन बटे दो ये आ रहा है साइन थीटा, और बराबर हो जाएगा वन। और ये वन होने का मतलब ही आप समझ जाइए कि भैया ये cos square plus sine square बराबर वन है, तो इसका मतलब ये कॉस थीटा की वैल्यू एक बटे दो है, तो थीटा की वैल्यू साठ डिग्री हो जाएगी यहाँ। बस खेल गए भाई साहब आप। और साठ डिग्री का मतलब होता है पाई बाई थ्री, क्योंकि सिक्सटी डिग्री को अगर आप रेडियन में बदलते हो तो पाई बटे एक सौ अस्सी से गुणा करना है, तो पाई बटे एक सौ अस्सी से गुणा करने का मतलब पाई बाई थ्री आपका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यूं है, करिए। एक धनराशि दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज इतना और साधारण ब्याज इतना, तो रेट क्या हो जाएगी? देखो साधारण ब्याज एक साल का आठ सौ रुपये हो जाएगा, दूसरे साल का भी आठ सौ हो जाएगा, और ब्याज के ऊपर ब्याज लगेगा तभी तो चौंसठ रुपये आ रहा होगा, सोलह सौ चौंसठ बन रहा होगा। तो यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट है बस। तो बस खेल खत्म पांच सेकंड के अंदर, है इनो से भी तेज। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। तीन सौ छियानवे संतरों का मूल्य इतना है, अट्ठारह दर्जन संतरों का मूल्य बताइए। यूनिटरी मेथड इसे कहते हैं दोस्त, यूनिटरी मेथड, एकक नियम इसे बोलते हैं। चलिए ट्राई मारिए।
अब तीन सौ छियानवे संतरों का मूल्य इतना है तो बारह सौ सैंतीस पॉइंट पाँच बटे थ्री नाइन्टी सिक्स एक संतरे का, अठारह दर्जन का मतलब अठारह इंटू बारह, अठारह एकम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस और अठारह दूनी छत्तीस, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह बचे एक, ग्यारह एकम ग्यारह बचे दो, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह पंजे पचपन, दो छिग्गी बारह, छः पंजे तीस, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, छः एकम छः और एक सात, छः एकम छः, छः सौ पचहत्तर आ रहा है, six seven five, six seven five rupees. अगला करिए, अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर भी करते जाएं, वरना नंबर तो लास्ट में पूछूंगा ही मैं आपसे। अगला प्रश्न ये देखिए, एवरेज से है। एक सर्वेक्षण में प्रेक्षणों की संख्या चालीस है, पहले दस प्रेक्षणों का पैंतालीस, शेष का इतना, पूरे का माध्य बताइए। हाँ, सर्वेक्षण की संख्या ये है, दस का ये है तो दस का तो फोर पॉइंट फाइव है और बाकी बचा हुआ तीस का, क्योंकि चालीस में से तीस बचा उसका तीन पॉइंट पांच है। यहाँ एक अनुपात तीन है, यहाँ तीन पॉइंट पांच को अगर आप बेस मान लेते हो तो ये एक ज्यादा दिख रहा है, एक ज्यादा हो गया एक में तो केक कटेगी, सब में बटेगी, तो पॉइंट पच्चीस बढ़ा दीजिए, तीन पॉइंट पांच प्लस का पॉइंट पच्चीस तो पॉइंट पचहत्तर, तीन पॉइंट पचहत्तर, सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा भाई। किसी को कोई दिक्कत है क्या? अच्छा लग रहा है भाई, वेल डन माय डियर। अगला प्रश्न देखते हैं, टाइम एंड वर्क से आपकी निगाहों के सामने आया है और बोल रहा है कि भैया करवाइए, जवाब दीजिए।
एक्स किसी काम को 36 दिन में कर सकता है, वाई 12 दिन में, टोटल काम 36, एफिशिएंसी ये एक और एफिशिएंसी ये तीन। यदि दोनों तीन दिन तक काम करते हैं तो चार की एफिशिएंसी से तीन दिन तक काम करते हैं तो बचा हुआ काम क्या है, 24 काम, 36 के रेस्पेक्ट में तो 12 दूनी 24 और 12 तिया 36, दो बटे तीन। तो ये बचा हुआ जो काम बचेगा वो दो बटे तीन होगा। नेक्स्ट, साधारण ब्याज का प्रश्न कैसे करोगे? छह परसेंट प्रतिवर्ष के साधारण ब्याज की दर पर एक्स रुपए का पांच साल का, तो देखो रेट इनटू टाइम, वाई रुपए पर रेट इनटू टाइम, एक्स और वाई का क्या रेशो? सर जी ऐसा रेशो आ रहा है, देखो नौ या सत्ताईस तो ये हो गया और छः पॉइंट पाँच इंटू पाँच ये हो गया है, जीरो जीरो काट दिया, बाकी तो कोई टेंशन नहीं है। देखो हमें बस यही टेंशन है कि पाँच से कट जाएगा नौ तिया सत्ताईस, ठीक है, पाँच से कट जाएगा चौवन बार, हाँ और बताओ बस और कुछ नहीं। देखो यार दोबारा देख लो एक बार, छः परसेंट की रेट है ना यार, अब ऐसे करोगे तो फिर कहाँ से कटेगा आंसर? छः परसेंट रेट है तो छः सौ छः गया, आंसर आ गया एक्स और वाई का। नाम पैंतालीस और पता ही पचास, नौ अनुपात दस। गलती से भी गलती मत करना क्योंकि गलती में होने से गलती होने में कोई समय नहीं लगता है। अब एक से 120 तक दोनों को सम्मिलित करते हुए सभी संख्याओं का योग कितना है, तो क्या पूछा गया है, एन प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा।
अब n प्राकृतिक संख्याओं के योग का फॉर्मूला होता है समेशन ऑफ n प्राकृतिक संख्याओं का योग n into n plus one by two, एक सौ बीस, एक सौ इक्कीस बटे दो, तो ये हो गया सर साठ इंटू एक सौ इक्कीस, बारह छिंग बहत्तर, बारह सिंह बहत्तर, बहत्तर, सात सौ छब्बीस, seven two six zero will be your right answer, seven two six zero will be your right answer. अगला क्वेश्चन देखिए कि सर नौ द्वारा विभाजित है तो x का मान कितना होगा। अगर कोई संख्या नौ से विभाजित होती है तो उसके अंकों का योग, देखो आठ और एक नौ खत्म, छह और तीन नौ खत्म, तो ये x क्या हो सकता है, तो x जीरो हो सकता है। X जीरो होगा तो भी चल जाएगा, हाँ कोई इशू नहीं है सर। फाउंडेशन ALP तक खत्म हो जाएगा, हाँ बिल्कुल हो जाएगा। हाँ अगर आप और जल्दी करवाना चाहते हैं तो भी हो जाएगा, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप अच्छा पढ़िए, वैसे तो उम्मीद तो यही है कि हम अच्छा पढ़ाएं आपको, है ना। तो आप क्वालिटी पढ़ो यार, ऐसा पढ़ो साला जिंदगी में दोबारा नहीं पढ़नी पड़े। मतलब आप कभी भी देखो पढ़ाई आपके मनपसंद काम तो है नहीं, आप ये अपनी मजबूरी से करते हो। जो मनपसंद तरीके से करता है ना तो वो कभी भी सिलेक्शन नहीं लेता। जिसका मन होता है ना पढ़ाई करने में तो उसकी एक सब्जेक्ट फेवरेट हो जाती है, वो कुछ ना कुछ कर जाता है आगे, फिर चाहे वो पढ़ाना शुरू कर देता है या कुछ भी कर जाता है। अब कोई बच्चा अगर मनपसंद काम को नहीं कर रहा है, बर्डन लेकर कर रहे हो, तो छह महीने बर्डन ले लो जबरदस्त वाला, या एक साल बर्डन ले लो, बट करो ऐसा, फिर आपको ये लगना नहीं चाहिए कि दोबारा पढ़ना पड़े। नफरत के लिए पढ़ लो यार कि मेरे को तो अब इसके एक साल पढ़ना है, उसके बाद पढ़ना ही नहीं है, ऐसे पढ़ लो। तो फिर ये बार बार की झंझट खत्म करो कि यार मैं आधा पढ़ लूं अधूरा पढ़ लूं, ऐसा नहीं, पूरा पढ़ो पढ़ो तो, वरना फिर पढ़ो ही मत। फिर तो आप चाहे ऐसे इधर उधर घूमते रहो, कोई मतलब नहीं है। साल दो साल पांच साल लग जाएंगे, फिर आपको लगेगा कि मैंने गलत चूज कर लिया, लेकिन कुछ लोग वहीं से ही नौकरी ले जाते हैं, तो उनको देखकर आप फिर मोटिवेट हो जाते हो। लेकिन वो मोटिवेट तो कर देते हैं आपको, बट ये नहीं पता लगता कि हमारी कंसिस्टेंसी नहीं है।
अब ये क्वेश्चन डेसिमल वाला है, जैसे कि यहाँ आपको पता है कि सात सौ इकतीस बटे सत्रह बराबर हो गया तैंतालीस। सात सौ इकतीस बटे सत्रह, यहाँ क्या स्थिति है सर? बोले यहाँ देखो दस की घात माइनस चार तो ये रहा और दस की घात माइनस एक ये रहा, तो इसकी वैल्यू तैंतालीस है, तो तैंतालीस गुणा दस की घात माइनस का तीन, तो तीन छोड़ के लगा दो, तीन छोड़ के लगा दो। अगला करके दिखाओ भाई, द्विघात समीकरण उसका फेवरेट। अब x बराबर छह ले लिया मैंने, अब x बराबर छह लगने पर छत्तीस माइनस अठारह छह की एक सौ आठ प्लस का k बराबर जीरो। ये का बवाल है, गड़बड़ लग रही है भैया, नहीं ठीक है चलो, हम्म ठीक है। k की वैल्यू तो यहाँ से आ रही है, ये आ रही है, k की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक सौ आठ माइनस छत्तीस बहत्तर आ जाएगी। ठीक है, अब आ रही है तो आ रही है जो आ रही है, एक्स स्क्वायर माइनस का अट्ठारह एक्स प्लस का बहत्तर, तो बस आंसर आ गया। क्या आ गया? बहत्तर के टुकड़े करो कि एक तो छः है और एक बारह है। अब यहाँ माइनस डोमिनेट कर रहा है तो ये प्लस वाले होंगे दोनों, तो प्लस का बारह। दूसरा मूल निकालना है के की वैल्यू रख के, ठीक है, हाँ दूसरा मूल निकालना है के की वैल्यू रख के। पहले हमने के निकाला, अब के को यहाँ धर दिया, धर दिया तो टुकड़े कर दिए। अब ऐसे जोड़ने पर अठारह आ जाना चाहिए, तो छह और बारह ही होगा। हाँ, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इक्कीस दो सौ सोलह जीरो नौ का वर्गमूल बताइए। दस सेकंड के अंदर अंदर बता सकते हो, टेन सेकंड ओनली।
देख इसका वर्गमूल आप बताइए, टू वन सिक्स जीरो नौ, ठीक है, दो का और ये यहाँ पर अब देखेंगे अपन कि यार ये किसके आसपास आ रहा है, बोले गुरुजी ये तो अपने पंद्रह का होता है अपना दो सौ पच्चीस और चौदह का हो जाएगा, ये चौदह के आसपास आएगा, तो बस चौदह वाला उत्तर है, बस दो ऑप्शन है, क्या करोगे, पूरा ले लोगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं सर जी ये हो गया कितना, जीरो और दो हज़ार नौ, अब चौदह चौदह अट्ठाईस उतार दिया, अब यहाँ तीन लेना पड़ेगा, नहीं सात से काम चलेगा, सात से, वो तो अपने आप ही दिख रहा है आपको, है क्या नहीं, क्योंकि सात से ही आप आगे जा पाओगे, अदरवाइज जा ही नहीं पाओगे। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ गया, है ना। तो ये आपको अंदाज लग जाता है कि सात जाएगा तीन जाएगा। अब देखिए किसी वृत्त की चाप की लंबाई वृत्त की परिधि का इतना है, तो वृत्त के केंद्र पर कोण कितना होगा, तो पांच सेकंड में कर सकते हो। ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको कुछ दिन पहले भी करवाया था कि भैया जो नौ नौ रेशो है ये तीन सौ साठ डिग्री के बराबर है, तो एक बराबर चालीस, तो चार रेशो बराबर कितना एक सौ साठ, तो केंद्र पर बना हुआ कोण हो जाएगा एक सौ साठ डिग्री। पेपर में ये भर भर के आते हैं, बच्चों को समझ में नहीं आता पहली बार तो, लेकिन है ये दो सेकंड का क्वेश्चन। पूरा कोण परिधि का, पूरी परिधि से जो बना हुआ कोण होता है वो तीन सौ साठ डिग्री होता है, तो चार रेशो से बना हुआ कोण एक सौ साठ डिग्री होगा, किसी को कोई दिक्कत ही नहीं है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देखिए, डीआई का है, एक बार देखिए इसको, पॉइंट्स में चक्कर ना आ जाए, ढंग से देखना। और यार इस क्वेश्चन को ऐसे भी तो कर सकते थे अपन, बेवकूफ बन रहे हैं अपन, इस इस तरीके से क्यों कर रहे हैं इसको, ऐसे भी तो कर सकते हैं अपन इसको। मूलों का योग क्या होता है, मूलों का योग होता है माइनस का बी बाई ए प्लस का अठारह, तो अगर एक आपका छह है तो दूसरा आपका बारह हो गया, तो ये भी एक शानदार ट्रिक है इसकी। बताओ यार, बाद में दिमाग में आई। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ, इस पे आ जाओ। पुरुष और महिला के औसत दैनिक आय के बीच अंतर साल दर साल बताओ क्या हो रहा है। हाँ, ये महिला, ये आदमी है और ये औरत है, और उसके जो अंतर है वो साल दर साल क्या हो रहा है। तो इनका जो अंतर अभी के लिए जो देख रहा हूं मैं, ये आ रहा है सर बारह पॉइंट नौ, ठीक है, और ये इसमें से घटाऊंगा तो तेरह पॉइंट आठ, बारह, तेरह पॉइंट चार, बारह, अरे नहीं नहीं, तेरह पॉइंट आठ में से छः गया तो अट्ठाईस पॉइंट दो है ना, अट्ठाईस पॉइंट दो में से तेरह पॉइंट आठ चले जाएंगे, तो बारह में से आठ गया तो चार, और सत्ताईस, चौदह पॉइंट चार, दो हज़ार एक में है, और दो हज़ार दो में बत्तीस पॉइंट पाँच में से जाएगा तो तो भी चौदह पॉइंट चार, फिर आगे बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग, ठीक है, घट रही है क्या? अच्छी बात है भाई, घट रही है तो घटा तो जाओ, साल दर साल की बात है। 2000 में 12.9 हो रहा है, 2001 में कितना हो जाएगा? 28.2 में से 28.2 में से आपने 13.8 को घट काट दिया, 14.4, फिर 32.5 में से आपने 18.1 को घटा दिया, 14.4, फिर 35.1 में से आपने 18.3 को घटा दिया, 16.8, बढ़ तो रहा है। चालीस पॉइंट नौ में से आपने बाईस पॉइंट पाँच को घटा दिया, अठारह पॉइंट चार, बढ़ रहा है भाई। कैसी बातें कर रहे हो तुम, इंक्रीज ही तो हो रहा है। हाँ, साल दर साल अंतर देखना है, अंतर क्या हो रहा है, तुम क्वेश्चन ही नहीं समझ पाए, बताओ यार, हद बात है यार। पिज्जा खाओ चलो। कृष्णा ने एक पिज्जा का एक बटे तीन भाग खाया, शेष में से दो बटे पांच देवश्य को दे दिया, पिज्जा का कितना भाग खाया हुआ रह जाता है? तो एक बटे तीन भाग खाया पिज्जा का, तो बचा कितना? दो बटे तीन। अब दो बटे तीन का दो बटे पांच देवश्य ने खा लिया, तो तीन बटे पांच अभी बच गया। अभी भाई दो हिस्सा खा लिया पांच में से, तो छह बटे पंद्रह या तीन से तीन कट गया, दो बटे पांच। क्वेश्चन एक नंबर है। और चार बटे पंद्रह देने वालों को आप सल्यूट कर दोगे कि मैं करूं जाके वहां पे? आसपास कोई बच्चा बच्चा बैठा हो तो सल्यूट कर दो उसको गाल पे, चार बटे पंद्रह वाले को। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर भैया।
राजू कार्तिक से 300 मीटर दूरी पर खड़ा हुआ है, जैसे राजू है और कार्तिक है, ठीक है। अब कार्तिक से 300 मीटर की दूरी पर खड़ा हुआ है, दोनों के बीच में राजू दौड़ने लगता है और कार्तिक उसका पीछा करता है, यानी कि राजू यहाँ है, है ना, राजू ये है और यहाँ आ गया कार्तिक, ठीक है। राजू और कार्तिक की स्पीड दे रखी है, तो राजू की स्पीड कितनी है बेटा, 10 किलोमीटर पर पर आवर। कार्तिक देखो पीछे भाग रहा है, तो कार्तिक को कॉन्फिडेंस होगा तभी तो भाग रहा है वो कि पकड़ लूंगा। छह मिनट बाद उनके बीच की दूरी, मेरी बात को गौर से सुनना दोस्तों, हाँ रिलेटिवली अगर आप बात करोगे तो दो किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड का फर्क आ रहा है, और दो किलोमीटर प्रति घंटा को अगर मैं कहता हूँ छः मिनट को घंटे में बदल दिया ना अपने गुरुजी, तो यार यहाँ से देखो तुरंत ही समझ में आ जाएगा कि 200 मीटर आ गया। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ये दोनों एक दूसरे से ऐसे भागे भी ना तो ये 200 मीटर ही अभी तक कवर कर पाए हैं, लेकिन पहले से ही इनके बीच की दूरी 300 मीटर है, तो अभी इनके बीच की दूरी कितनी बचेगी, 100 मीटर तो वही बची हुई है, क्योंकि छह मिनट में वो केवल 200 मीटर को ही कवर कर पाए हैं। हाँ ठीक है, हाँ केवल 200 मीटर को ही कवर कर पाए वो, फिर अभी भी बचा हुआ है मामला 100 मीटर का, क्योंकि ऑलरेडी 300 मीटर का मेंटेन है पहले से ही, 300 मीटर दूर है पहले से ही वो लोग। आई मेरी बात समझ में? तो पांच सेकंड का काम था, सोचने समझने की शक्ति आपको आनी चाहिए, ईश्वर जल्दी ही देगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, रिमाइंडर थ्योरम पर आधारित करके दिखाइए। देखिए सात की पावर छः प्लस पाँच को अगर छः से डिवाइड कर रहे हो आप, तो यहाँ देखो एक रिमाइंडर आ रहा है और ये पाँच आ रहा है, तो आपका जो आंसर होगा वो कितना हो जाएगा भाई, यहाँ माइनस एक है, ये पूरी तरह डिविजिबल हो जाएगा ज़ीरो, क्योंकि वो एक प्लस एक जा रहा है उधर माइनस एक, तो पूरी तरीके से डिविजिबल हो जाएगा, है ना। अगला कर दो, शॉपिंग पर लिए गए पैसे का तीस परसेंट खर्च करने के बाद हरी के पास इतना बच गया, तो सत्तर परसेंट बराबर हरी के पास इक्कीस सौ रुपये बच गया, तो यहाँ हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी है, थ्री थाउजेंड, तो इतने रुपए थे। अब ये तो देखो ये ALP का क्वेश्चन है, देख रहे हो आप। अब मैं शर्म आ तो रही थी मेरे को लाने में, बट मैं ले आया, मैंने चलो ठीक है यार कोई बात नहीं। अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए करके बताइए।
200 व्यक्तियों में से 140 को चाय पसंद है, अब 120 को कॉफी पसंद है और 80 को चाय और कॉफी दोनों पसंद है। अब ऐसे कितने लोग हैं जिन्हों कुछ ना पसंद है? देखिए मैं ये आपको पहले बता चुका हूं कि भैया चाय पिए मस्त रहिए, चाय 140 लोगों को पसंद है। अगर मैं बात करना चाहूँ कॉफ़ी की तो कॉफ़ी काफ़ी लोगों को पसंद है जो कि 120 लोग हैं, ठीक है। अच्छा 80 दोनों, दोनों ए बोथ। तो अगर मैं कहूँ केवल और केवल चाय किसको पसंद है, 60 लोगों को, केवल और केवल कॉफ़ी किसको पसंद है, 40 लोगों को। यहाँ अगर आप देखेंगे पसंद पसंद वाली बात है तो सर जी कुल मिलाकर 180 लोग हैं जो कुछ ना कुछ पसंद करते हैं, लेकिन 20 लोग ऐसे हैं जो 200 में से 20 लोग ऐसे हैं जो कि ना कुछ पसंद करते हैं, ना चाय पसंद करते हैं, ना कॉफ़ी पसंद करते हैं। वेन डायग्राम का ये बेहतरीन प्रश्न है और मुझे काफी खूबसूरत लगता है वेन डायग्राम। आप में से कितने लोगों को सच में वेन डायग्राम पसंद है? ये रेलवे का फेवरेट टॉपिक है, 5 क्वेश्चन आ जाते हैं एक बार अगर लाना है तो सुपड़ा साफ कर देता है। सर आपको क्या पसंद है? अब पहले तो पसंद था मुझे चाय, और अब मुझे पसंद है गर्म पानी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ये लीजिए, अभी थोड़ा सा इशू आ रहा है, हाँ चल जाएगी वेबसाइट, है ना, थोड़ा सा इशू चल रहा है, थोड़ा सर्वर शिफ्ट हो रहा है आज, है ना, तो दो, थो, थोड़ी बहुत आपको डिफ़िकल्टीज हो सकती हैं, लेकिन डिफ़िकल्टीज को हटाने के लिए ही वो काम किया जा रहा है, ठीक है, जिससे बच्चे फ्लोलेस एक्सपीरियंस ले सकें। आ, जिस किसका परिमाप बड़ा है, अगर एक सेंटीमीटर की भुजा वाला एक वर्ग ले लें तो उसका परिमाप हो जाएगा चार सेंटीमीटर, और एक त्रिज्या है तो टू पाई आर, तो तीन पॉइंट चौदह इंटू दो इंटू are. तो सर ऐसी बात है, परिमाप तो इसका बड़ा है सर्किल का, दिख रहा है ना, तीन पॉइंट चौदह इंटू दो करेंगे तो परिमाप आपका किसका बड़ा हो जाएगा, सर्किल का परिमाप आपस में बड़ा हो जाएगा। और आप देख सकते हैं इस चीज को बिना किसी दिक्कत के। और जो बच्चे रेगुलर हमारे यहाँ प्रैक्टिस करते हैं तीन बजे, भाई मजा आ जाएगा तुम्हें, तुम रेगुलर पढ़ लिए तो प्रैक्टिस जरूरी है। कौन सा सूत्र सही नहीं है, तो आ, बेस अगर इक्वल है और बीच में गुणा है तो घातें आपस में जुड़ जाती हैं, यही गलत है भाई। सबसे पहला तो ए ही गलत है, खेल ही खत्म कर दो, ठीक है। चलिए, तो आज के 25 क्वेश्चन आपके सामने थे, कैसा लगा, कितने नंबर आए? रेगुलर पढ़ने वाले छात्रों के लिए काफी सेटिस्फैक्ट्री होता है जब आप पढ़ते हो, प्रैक्टिस करते हो, तो करो भाई। CTM वही है जिससे टॉपर्स निकले हैं, आप भी इसी के हिस्से हैं और हिस्सा बनने के लिए थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। एक बार फाउंडेशन पढ़ लो और अच्छा मजा आएगा आपको, क्योंकि ये सेशन तो कंटिन्यू चलने वाला है। तो अपनी एप्लीकेशन पर फाउंडेशन चल रहा है, एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। आपको मेरे मैथ फाउंडेशन बैच से जुड़ना है, हर बच्चे को जुड़ना चाहिए क्योंकि उसमें क्वालिटी ऐसी है जिससे आपकी आंखें खुल जाएंगी। हाँ, 699 का ये बैच है, एक साल की वैलिडिटी है, आज से लोगे तो आज से एक साल की। पूरा तरीके से पढ़ाया हुआ है, जो चैप्टर हो चुके हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेंगे और जो लाइव चल रहे हैं क्लासेस वो लाइव चलती हैं तो वो भी रिकॉर्ड में चली जाती हैं। जैसे आज की क्लास थी वो रिकॉर्ड में चली गई, अब कल सुबह होगी, तो अभी उसमें अलजेब्रा, मेंसुरेशन ये सब बाकी है, अभी पढ़ाएंगे इसको हम। और रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में सारी सब्जेक्ट के आपको फाउंडेशन बैच मिल जाते हैं, तो उसमें छह सौ रुपये का ऑफर आपको मिल रहा है, है ना। तो थोड़ा सा जुड़ जाकर जुड़कर पढ़ाई शुरू कर दो यार, अब बहुत हो गया। पेड कोर्स में जाओ, रेलवे मैथ फाउंडेशन लेना है तो वो लो, आरआरबी लेना है आरआरबी लो, क्लिक करोगे, क्लिक करोगे, सबमिट करोगे, लिंक आएगा, लिंक पे पैसा कूपन लगा दोगे तो बस हो जाएगा डिस्काउंट। कूपन जरूर लगा देना, लिंक पे क्लिक करके कूपन लगा देना, ठीक है, है ना। और ये अपना quick tricks by Sahil sir application को डाउनलोड कर लो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए माय डियर स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितने नंबर आए उतने नंबर बता दीजिए, और पढ़ते रहिए यार, लगे रहिए यार, तीन बजे मिलते रहिए मेरे से इसी तरह से। आप सभी का स्वागत और ढेर सारे प्यार की उम्मीद के चक्कर में मैं कल फिर आऊंगा और तुम्हारी मोहब्बत की तलाश में मैं तुम्हारे लिए और मेहनत करूंगा, लेकिन मैं मोहब्बत पाकर रहूंगा तुम्हारी। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए लाइक कर दो खटाक से। हरीश सर की एक्चुअल में कुछ मिसहैपनिंग हो गई घर में, इसी वजह से नहीं ले पा रहे हैं, अभी दो तीन दिन में लेना शुरू करेंगे class. All the best, take care, love you all.